अगर सर्दियों में मिक्स सब्जी नहीं खाया तो आपने कुछ नहीं खाया। तो आज हम बनाएंगे मिक्स सब्जी। उसके लिए मैंने दो स्पून भर के तेल डाला है। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, दालचीनी और यहाँ पे छोटी इलायची और आधा टेबल स्पून जीरा, आधा टेबल स्पून मेथी दाना। उसके बाद हींग डालेंगे टू पिंच के करीब। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। सारे फ्लेवर तेल में चला गया तो यहाँ मैं गोभी और आलू को डाल रही हूँ। मैंने दोनों चीज़ों को बहुत ज़्यादा बड़े टुकड़े में नहीं किया था, छोटे-छोटे ही किए हैं। आप बड़े साइज के भी कर सकते हैं। उसके बाद इसके अंदर बीन्स डाल देंगे। तीनों चीज़ों डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम करके जब तक ये भून रहा है तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे एक टमाटर ले रही हूँ। आप टमाटर की क्वांटिटी ज़्यादा भी बढ़ा सकते हैं, पर मैं बहुत ज़्यादा खट्टा सब्ज़ी मुझे पसंद नहीं है इसीलिए। उसके बाद आधा टेबल स्पून के करीब मैं अदरक ले रही हूँ, दो से तीन यहाँ लहसुन लेंगे और हरी मिर्ची दो, और यहाँ सबसे पहले आधा टेबल स्पून जीरा और सारे मसाले डाल देंगे। एक टेबल स्पून के करीब मैंने धनिया पाउडर, वन फोर टेबल स्पून के करीब हल्दी पाउडर, आधा टेबल स्पून गरम मसाला। यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं पर मैं यहाँ नहीं डाल रही हूँ। उसके बाद बिना पानी डाले इसको पीसना है, क्योंकि मैंने टमाटर ऑलरेडी इसमें डाल रखा था तो अच्छे से पेस्ट तैयार हो जाएगा। यहाँ पेस्ट अच्छे से तैयार हो गया। इधर आलू गोभी बीन्स भी थोड़ा भुन चुका है। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे शिमला मिर्ची। तो शिमला मिर्ची मैंने लिया है, उसके अंदर डालेंगे गाजर, क्योंकि दोनों चीज़ों को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, इसीलिए मैंने इसको बाद में डाला है। इसमें से आपको जो सब्ज़ी पसंद नहीं हो आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद मैं आधा कप के करीब मटर ले रही हूँ। आप सब्जियों को कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो उसको बढ़ा सकते हैं, जो नहीं पसंद हो उसको हटा सकते हैं। तो मैं सारी सब्जियां एक एक कप के करीब है और मटर आधा कप के करीब है। उसके बाद यहाँ पे नमक डाल दिया है और ये सारी चीज़ें अब नमक डालने के बाद पक जाएगी। तो मैं यहाँ मीडियम फ्लेम पे ढक के पकाऊंगी। ये नाइन्टी परसेंट कुक हो जाना चाहिए सब्ज़ी। तो नाइन्टी परसेंट ये सब्ज़ी कुक हो चुकी है, क्योंकि ये मैं आज सूखी सब्ज़ी मिक्स बना रही हूँ। उसके बाद नाइन्टी परसेंट कुक होने के बाद यहाँ पे मसाले हमने जो पीसे थे उसको इसके अंदर डाल देंगे और फिर उसके बाद अच्छे से इसको पहले मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मिक्स होने के बाद थोड़ा सा पानी डालेंगे। जो मिक्सी के जार में मसाले लगे थे उसको डाल देंगे। इसके अंदर दो से तीन स्पून पानी डाला है। उसके बाद वापस से अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद लो फ्लेम पे हमें इसे ढक के पकाना है। हमारी मिक्स सब्जी बनके तैयार हो गई है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।